Hello guys, welcome back to my channel blushblushlove. तो मैं आज आप लोगों के लिए लेके आई हूँ machhli ka jhol, जो हमारे उड़ीसा स्टाइल, उड़ीसा का फेमस है, जो हम लोग उड़िया में बोलते हैं machha jhol व machha tarkari। तो आज आप लोगों को मैं सिखाऊंगी, चलिए देखते हैं कैसे बनता है। machhli ka jhol बनाने के लिए तो हमको मछली की ज़रूरत है। ये एक किलो मछली है। मैं यहाँ पे मछली को वॉश करके रखी हूँ। इसमें हल्दी पाउडर और नमक ऐड कर रही हूँ। मछली को अच्छे से मिला के रख ली हूँ। अभी मसाला रेडी करेंगे। मसाला बनाने के लिए हमें चाहिए एक बड़ा प्याज, बीस लहसुन की कलियाँ। मैं एक ग्राइंडर जार में ऐड कर रही हूँ, इसको ग्राइंड करनी है। अभी टू टेबलस्पून हमको सरसों की ज़रूरत है, मस्टर्ड सीड्स, डेढ़ चम्मच जीरा और डेढ़ चम्मच धनिया, साबुत धनिया। इसको अभी ग्राइंड करनी है। अभी मैं एक कढ़ाई में सरसों का तेल गरम करके रखी थी, उसमें मछली को फ्राई कर लूँगी। थोड़ा लाइट ज़्यादा हो गया है, सॉरी गाइस, उसके लिए माफ़ी मांग रही हूँ। प्लीज़ एडजस्ट कर लीजिए और सपोर्ट भी कीजिए, आप लोग कर भी रहे हैं, thank you. एक साइड मछली फ्राई हो चुकी है, मैं इसको पलट रही हूँ। अभी लाइटिंग अच्छी है। हमारी मछली फ्राई हो चुकी है, मैं एक प्लेट में इसे निकाल रही हूँ। बचे हुए तेल से हम कुकिंग शुरू करेंगे। अभी उसी तेल में पंचफोरन डाल रही हूँ। काट के रखी थी एक प्याज, उसको डाल दी। टमाटर भी एक रखी थी बड़ा साइज़ का, वो भी डाल दी। और थोड़ी सी नमक ऐड करूँगी क्योंकि वो जो प्याज और टमाटर है उसको नरम करता है, वो अच्छे से मिला लूँगी। लाल मिर्च पाउडर, आप कश्मीर लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। तीखा अगर ज़्यादा चाहिए तो तीखा की, तीखी वाली लाल मिर्च आप ऐड कर, कर लीजिए। अभी जो हम लोग ग्राइंड करके रखे थे वो सारे मसाले वो ऐड कर लेंगे। जो पेस्ट बना के रखे थे वही ऐड करनी है, प्याज, लहसुन और सरसों वाला। अभी पानी भी थोड़ी सी दे दी हूँ, इसको अच्छे से मिला दीजिएगा। और याद रखिएगा सरसों ज़्यादा भुना नहीं जाता है सरसों वाला मसाला, क्योंकि वो कड़वी होती है बहुत और कड़वा लग जाता है।
यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। आपका अगर नमक की ज़रूरत है आप डाल सकते हैं, मैं पहले डाली थी। अभी हमारा मसाला रेडी हो चुका है, तेल भी ऊपर आ चुका है। बस इसको धीमी आंच में भुनना रहता है। अभी इस मसाले में थोड़ी सी गर्म पानी ऐड करूँगी, क्योंकि इसका नाम झोल है, machhli ka jhol, machha tarkari. अभी मैं इसमें फ्राई करके रखी थी जो मछली, वो ऐड कर लूँगी। मैं आज हिंदी में इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि जो नॉन उड़िया लोग हैं उनको आसान होगी समझने में और घर पे अपने बनाने में, इसलिए बनाई हूँ। मेरे बहुत सारे दोस्त नॉन उड़िया हैं, वो भी रिक्वेस्ट करते हैं कि हिंदी में बोलो। तो प्लीज़ अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन दबाइएगा और लाइक शेयर कमेंट भी कर कीजिएगा। जो समझ में नहीं आएगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर दूंगी और समझा भी दूंगी। आगे और भी अच्छी अच्छी odia recipe लेके आऊँगी। Please subscribe my channel. Now ready machhli ka jhol। कैसा लगा आप लोगों को? बस इसमें गरम मसाला थोड़ा सा ऐड करनी है और धनिया के पत्ते ऐड करने हैं। अगर आपको इसका फ्लेवर अच्छा लगता है तो धनिया पत्ता ऐड कर लीजिए, मुझे बहुत पसंद है। इसे आप गरम गरम चावल के साथ खाइए, मस्त टेस्ट लगता है, ज़बरदस्त है इसका टेस्ट। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। Thank you for watching my video.